हेलो फ्रेंड्स, तो यार आज की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज की क्लास में अपन स्टडी करेंगे फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट के बारे में। चलिए मैं आपको कंटेंट बता देता हूँ पहले क्या क्या पढ़ेंगे पूरी क्लास में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपन बात करेंगे फ्लूइड के बारे में। फ्लूइड के टाइप्स अपन स्टडी करेंगे, types of fluid like isotonic, hypotonic, hypertonic. Then अपन स्टडी करेंगे फ्लूइड इंबैलेंस के बारे में, जिसमें अपन हाइपोवोलेमिया, हाइपरवोलेमिया स्टडी करेंगे। देन अपन बात करेंगे इलेक्ट्रोलाइट्स की, जिसमें अपन सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, ये सारे इंपॉर्टेंट जितने भी इलेक्ट्रोलाइट्स हैं वो अपन स्टडी करेंगे। सोडियम के रिगार्डिंग हाइपोनेट्रीमिया, हाइपरनेट्रीमिया, पोटेशियम के रिगार्डिंग हाइपोकैलेमिया, हाइपरकैलेमिया एंड कैल्शियम के रिगार्डिंग हाइपोकैल्सीमिया, हाइपरकैल्सीमिया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट्स, जिसमें अपन सबसे पहले बात करेंगे फ्लूइड की। तो देखिए ह्यूमन बॉडी में infant, adult and older person, इनमें बॉडी के अंदर फ्लूइड जो है, इन्फेंट के अंदर 80% फ्लूइड पाया जाता है, अडल्ट के अंदर 60% फ्लूइड पाया जाता है बॉडी वेट का, और ओल्डर अडल्ट जो है उनके अंदर 55% फ्लूइड पाया जाता है। कितना, किसका, बॉडी वेट का, ठीक है। तो ये अपने को ध्यान में रखना है। अब देखिए एग्जाम्पल लेके चलते हैं। मान लीजिए एक इंडिविजुअल है अडल्ट, ठीक है, उसके बॉडी वेट का, बॉडी वेट का 60% क्या रहता है, फ्लूइड रहता है। उसके बॉडी के अंदर 60% जो है बॉडी वेट का 60% क्या रहता है, फ्लूइड रहता है, ठीक है। जिसको भी डिवाइड कर दिया दो कैटेगरीज में, ठीक है, ये जो 60% है इसको डिवाइड कर दिया दो कैटेगरीज में, यानी इंट्रासेलुलर फ्लूइड और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड। तो इस 60% फ्लूइड का 66% तो इंट्रासेलुलर फ्लूइड होगा और इस 60% का ही 33% यानी 33% क्या रहता है, ईसीएफ, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड रहता है। इंट्रासेलुलर अपने को पता है सेल के अंदर वाला फ्लूइड, और एक्स्ट्रा सेलुलर का अपने को पता है सेल के बाहर वाला फ्लूइड। सेल के बाहर का मतलब, अब देखिए 33% में कौन कौन सा फ्लूइड आएगा, इस 33% में इंटरस्टिशियल स्पेस वाला फ्लूइड आ जाएगा, ठीक है, और बाकी जो बचा है वो ब्लड, लिम्फ लाइक सीएसएफ, ये सारा फ्लूइड इसमें आ जाएगा, ठीक है। इस 33% का भी 80% क्या होगा, इंटरस्टिशियल स्पेस में होगा, और इस 33% का ही 20% जो है इसको भी दो कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया, ठीक है। इस 33% का 80% तो किस में होगा, इंटरस्टिशियल में, और इसका 20%, इस 33% का ही 20% किस में होगा, blood, lymph, C F S, C S F etcetera. अब देखिए मैं आपको एकदम कंप्लीटली बता देता हूँ। देखिए एग्जाम्पल के साथ में, मान लीजिए एक इंडिविजुअल का वेट कितना है, 70 केजी है, ठीक है, 70 केजी इस इंडिविजुअल का वेट है। बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से आराम से समझना इस टॉपिक को। सत, ये क्वेश्चन भी आया हुआ है एम्स में, ठीक है ना। तो मान लीजिए एक अडल्ट है, उसका, उसका बॉडी वेट मैं देख लेता हूँ, क्लास स्टार्ट तो होना ही है, ठीक है। तो मान लीजिए एक, एक अडल्ट जो है उसका बॉडी वेट कितना है, 70 केजी है। तो 70 केजी का 60% क्या होता है, फ्लूइड होता है। तो चलिए निकाल लेते हैं, 70 का, का जहां भी लग गया मतलब गुणा लगाना है, 70 का 60% प्रतिशत कैसे निकालेंगे, ये बट्टा 100 कर दिया, ठीक है। तो 70 का 60% कितना हो गया, ठीक है, सत्तर का साठ प्रतिशत हो गया फोर्टी टू लीटर, ठीक है, फोर्टी टू लीटर। तो ये बयालीस लीटर एक अडल्ट के अंदर जिसका बॉडी वेट सात साठ के जी है, तो उसका, उसके अंदर बयालीस लीटर क्या होगा, फ्लूइड होगा, ठीक है। तो साठ प्रतिशत यानी एक अडल्ट जिसका बॉडी वेट कितना था, सत्तर के जी था, तो सत्तर का साठ परसेंट अपन ने निकाला कितना हो गया, बयालीस लीटर, ठीक है। ये अपने को ध्यान में रखना है, बयालीस लीटर। अब देखिए, अब इस बयालीस लीटर को दो कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया, आईसीएफ और ईसीएफ। अब देखिए मैं आपको आईसीएफ निकाल के दिखाता हूँ। तो इस बयालीस लीटर का छियासठ प्रतिशत निकालते हैं, ठीक है। तो बयालीस का, का मतलब मैंने बताया गुणा और छियासठ भाग सौ, ठीक है। तो कितना आएगा निकल करके, बयालीस का छियासठ प्रतिशत कितना निकलता है, ट्वेंटी सेवन लीटर, निकाल लेना आराम से, ठीक है। तो बयालीस का छियास, इस बयालीस का छियासठ प्रतिशत अपन ने निकाला तो कितना निकल के आया, आईसीएफ निकल के आ गया सत्ताईस लीटर, ठीक है। अब इस बयालीस का निकालते हैं अपन ईसीएफ, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड। तो बयालीस का तैंतीस प्रतिशत, तैंतीस प्रतिशत क्या होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है। तो इस बयालीस का ही निकाल लेते हैं वापस से, इस बयालीस का ही निकाल लेते हैं, बयालीस का तैंतीस प्रतिशत अपन ईसीएफ निकाल रहे हैं, तैंतीस प्रतिशत भाग सौ, ठीक है। तो निकालेंगे तो कितना आ जाएगा अपने पास में, तेरह लीटर। तो इसलिए अपन बोल सकते हैं कि एक इंडिविजुअल अडल्ट जिसका बॉडी वेट अपन ने माना सत्तर के जी, किसी का अस्सी भी हो सकता है, पिचासी भी हो सकता है, कितना भी मान लेना, मैं आपको एग्जांपल से समझा रहा हूँ। एक अडल्ट जिसका बॉडी वेट है सत्तर के जी, तो सत्तर का साठ परसेंट, सत्तर का, वापस रिपीट कर रहा हूँ, सत्तर का साठ परसेंट अपन निकालेंगे तो बयालीस लीटर उसके अंदर बॉडी का फ्लूइड है, ठीक है। सत्तर किलो का आदमी है, उसके अंदर बयालीस लीटर तो फ्लूइड फ्लूइड है। अब बयालीस लीटर में से दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे, ईसीएफ निकालेंगे सबसे पहले, तो बयालीस का, बयालीस का छियासठ, सिक्सटी सिक्स परसेंट अपन निकालेंगे तो अपने पास निकल करके आएगा सत्ताईस लीटर एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड। और बयालीस लीटर का ही, बयालीस लीटर का ही तैंतीस प्रतिशत यानी ये वाला एक ईसीएफ निकालेंगे, बयालीस का तैंतीस प्रतिशत यानी कि तेरह लीटर क्या इसके अंदर एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है। इस तरीके से अपन फ्लूइड जो है वो निकालते हैं, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको अच्छे तरीके से। अब देखिए मैं आगे एक बात बताता हूँ इंपॉर्टेंट कि अडल्ट के अंदर तो साठ परसेंट फ्लूइड है, ठीक है, लेकिन ये देखिए इन्फेंट के अंदर बॉडी का मैक्सिमम फ्लूइड जो है अस्सी परसेंट फ्लूइड से बनी हुई है बॉडी, ठीक है। वहीं अपन बात करें तो ओल्डर अडल्ट है, इसके अंदर पचपन परसेंट फ्लूइड है। तो इसलिए infant and older adult are greatest risk for fluid loss. क्यों? क्योंकि देखिए ये जो इन्फेंट है, इन्फेंट की बॉडी पूरी फ्लूइड से बनी है, मैक्सिमम फ्लूइड से बनी हुई है, ठीक है, जबकि ओल्डर अडल्ट है उसके अंदर ऑलरेडी फ्लूइड कम है, ठीक है, तो इसके पास ऑलरेडी फ्लूइड कम है तो इसलिए इसको फ्लूइड की इंपॉर्टेंट ज़्यादा है इसके लिए, ठीक है, और इसके पास ऑलरेडी फ्लूइड बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो इसलिए क्योंकि बॉडी पूरी फ्लूइड से ही चल रही है तो इसलिए भी इसको क्या है, इन दोनों को ही फ्लूइड की ज़्यादा ज़्यादा आवश्यकता रहती है। तो ये दोनों जो है NCLEX का पॉइंट अपन ने ये NCLEX का पॉइंट यहाँ पे ऐड किया है। तो infant and older adult are greatest risk for fluid loss, ठीक है, ध्यान में रखना है। चलिए अब अपन बात करते हैं टाइप्स ऑफ फ्लूइड। जो मैंने स्टार्टिंग में कंटेंट लिखी है ना, उनको नोट कर लेना, वो एक एक कंटेंट सारे डिस्कस करेंगे अपन इसमें। नेक्स्ट अपना पॉइंट है types of fluid. Intravenous fluid की बात हो रही है, ये मैंने किसकी बात की थी, ये मैंने बॉडी के फ्लूइड की बात की थी, ठीक है। Infant, adult, older adult. Infant, adult की बात कर रहे हैं तो अडल्ट के अंदर ECF, ICF, interstitial, blood, lymph, ये सब मैंने बॉडी फ्लूइड की बात की है। अब मैं बात कर रहा हूँ types of IV fluid, intravenous fluid की बात कर रहा हूँ। तो दो प्रकार के फ्लूइड जो है वो इन्फ्यूज किए जाते हैं। कौन कौन से? दो प्रकार के कौन से फ्लूइड है? क्रिस्टेलॉइड एक प्रकार और दूसरा कोलोइड। क्रिस्टेलॉइड में आपके सारे isotonic, hypotonic, hypertonic like N S, D five, ठीक है, आर एल, ये सब इसके अंदर आ जाएंगे। जबकि कोलोइड्स के अंदर ब्लड, ब्लड के जितने प्रोडक्ट है, प्रोटीन है, प्लाज्मा प्रोटीन है, ये सारे के सारे किस में आएंगे? कोलोइड्स में आएंगे, ठीक है। तो ये एग्जांपल भी ध्यान में रखना है। चलिए अब अपन सबसे पहले बात करेंगे नॉर्मल ओस्मोलैरिटी। ओस्मोलैरिटी का मतलब आपको, अ, सिंपल लैंग्वेज में बताऊं कि एक ये कंटेनर है, इसके अंदर फ्लूइड भरा हुआ है, इसके अंदर मॉलिक्यूल्स भी है, अणु भी है, ठीक है। तो अणुओं की सांद्रता ही क्या कहलाता है? ओस्मोलैरिटी, यानी कि इस फ्लूइड का गाढ़ापन, इसके अंदर अणुओं की संख्या कितनी है, उसको ही अपन क्या बोलते हैं? ओस्मोलैरिटी बोलते हैं, ठीक है। स्पीड मेरी ज़्यादा हो सकती है, थोड़ा सा वीडियो को स्लो कर लेना, ठीक है। स्पीड जल्दी इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि थोड़ा वीडियो की लेंथ ज़्यादा हो जाती है, आप लोगों को लगता है कि वीडियो पता नहीं कितना बड़ा होगा, ठीक है ना, तो इसलिए मेरी थोड़ी सी स्पीड ज़्यादा रहती है, थोड़ा वीडियो को स्लो कर लेना आप। ओस्मोलैरिटी की बात कर लेते हैं। ओस्मोलैरिटी का मैं वापस आपको समझा देता हूं कि किसी भी फ्लूइड के अंदर अणुओं की सांद्रता, ओस्मोलैरिटी ज़्यादा होना का मतलब होता है कि अणु ज़्यादा है इसके अंदर, ओस्मोलैरिटी कम होना का इसका मतलब क्या होगा कि अणुओं की सांद्रता कम है, फ्लूइड पतला ज़्यादा है, ठीक है। और ओस्मोलैरिटी ज़्यादा हो गई तो इसका मतलब अपन क्या समझेंगे कि फ्लूइड उसमें अणु ज़्यादा है, वो गाढ़ा ज़्यादा है, ठीक है। ओस्मोलैरिटी कम है, इसका मतलब फ्लूइड के अंदर अणु कम है और फ्लूइड पतला है, ठीक है। तो देखिए नॉर्मल ओस्मोलैरिटी अपनी सेल की बात हो रही है, ये, ये सेल की ओस्मोलैरिटी, बॉडी की जो सेल है उसके अंदर जो फ्लूइड है उसकी ओस्मोलैरिटी जो है वो 250 से 375 मिली मोल पर लीटर रहता है, इतने अणुओं की सांद्रता रहती है, ठीक है। ये नॉर्मल बात हो गई, ये ध्यान में रखना अपने को। तो ये जो नॉर्मल ओस्मोलैरिटी है सेल की, इसको ही अपन क्या बोलते हैं? आइसोटोनिक, ठीक है, आइसोटोनिक। अब यदि मान लीजिए यदि ओस्मोलैरिटी 250 से कम हो जाए तो उसको अपन बोलेंगे हाइपोटोनिक, ठीक है। यदि किसी भी सॉल्यूशन की ओस्मोलैरिटी 250 से कम हो जाए तो उसको अपन बोलेंगे हाइपोटोनिक सॉल्यूशन। यदि किसी सॉल्यूशन की ओस्मोलैरिटी 375 से ज़्यादा हो जाए तो उसको अपन बोलेंगे हाइपरटोनिक फ्लूइड, ठीक है, या सॉल्यूशन। चलिए अब अपन बात करते हैं first one, isotonic fluid. Isotonic का मतलब, आइसो का मतलब होता है बराबर, किसके बराबर? सेल के बराबर, इक्वल टू सेल, यानी ऐसा फ्लूइड बाहर से इंजेक्ट करने वाला, बाहर से इंजेक्ट किया जाने वाला, इन्फ्यूज करने वाला, सॉरी, बाहर से इन्फ्यूज किया जाने वाला ऐसा फ्लूइड जिसकी सांद्रता, जिसके अणुओं की सांद्रता इक्वल टू सेल, हमारी बॉडी की सेल की जो सांद्रता है उसके बराबर हो, तो उसको अपन बोलेंगे आइसोटोनिक फ्लूइड, ठीक है। तो आइसोटोनिक फ्लूइड की सांद्रता कितनी रहेगी? जितनी सेल की है, सेल की कितनी थी? 250 से 375 मिली मोल पर लीटर, ठीक है।
तो ऐसा फ्लूइड जिसकी सांद्रता इस रेंज के बीच में हो, वो सारे फ्लूइड किसमें आएंगे, आइसोटोनिक फ्लूइड में आएंगे। तो चलिए एग्जांपल्स की बात कर लेते हैं, क्योंकि एग्जाम में एग्जांपल ही पूछेगा अगला। तो N S S normal saline solution, यानी कि इसमें 0.9% क्या होता है, N A C L sodium chloride होता है। दूसरा fluid R L Ringer's lactate solution, जिसमें सोडियम भी होता है, पोटेशियम भी होता है और कैल्शियम भी होता है। Next D five, D five W यानी डेक्सट्रोज 5% इन वाटर, ठीक है। तो ये तीनों की तीनों एग्जाम्पल किसके हैं, आइसोटोनिक सॉल्यूशन के हैं, जिनकी सांद्रता कितनी रहेगी, 250 से 375 के बीच में रहती है, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं हाइपोटोनिक सॉल्यूशन या हाइपोटोनिक फ्लूइड, एक ही बात है। तो हाइपोटोनिक, हाइपो मतलब से कम, किससे कम, सेल की सांद्रता से कम, ठीक है। तो सेल की लेस देन टोनिसिटी जो है वो less than cell, human cell से जिस फ्लूइड की सांद्रता कम होती है उसको अपन बोलेंगे हाइपोटोनिक सॉल्यूशन या हाइपोटोनिक फ्लूइड, ठीक है। अब देखिए ऐसा फ्लूइड आफ्टर इन्फ्यूजन, इन्फ्यूजन करने के बाद में ये, ये वाला fluid after infusion of it cell will swollen, cell swollen हो जाएगी। क्यों हो जाएगी? क्योंकि देखिए सेल की सांद्रता मैंने क्या बताया, ये स-, ये है सेल, ये अपन ने मान लीजिए फ्लूइड इंजेक्ट कर दिया, इन्फ्यूज कर दिया, ठीक है। तो ये फ्लूइड, इस फ्लूइड की सांद्रता क्या है, कम है, और सेल की सांद्रता क्या है, ज़्यादा है, ठीक है। तो हमेशा नियम पढ़ा होगा आपने ओस्मो, ओस्मोसिस का कि कम सांद्रता से lower concentration to higher concentration fluid जाता है, ठीक है। तो ये जो अपन ने इन्फ्यूज किया है ये वाला फ्लूइड, इसकी सांद्रता क्या है, कम है, क्योंकि हाइपोटोनिक फ्लूइड है, तो इस फ्लूइड की सांद्रता कम है, सेल की सांद्रता ज़्यादा है। तो कम सांद्रता से ज़्यादा की तरफ ऑस्मोसिस का नियम कहता है from lower concentration to higher concentration क्या होता है, फ्लूइड का गमन होता है, फ्लूइड का, अ, ट्रांसपोर्टेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे फ्लूइड अंदर आ जाएगा इसके सेल के, इसलिए cell will swollen, cell will swollen, important line है, लिख लेना साइड में, ठीक है। चलिए कौन सा फ्लूइड, जब भी हाइपोटोनिक फ्लूइड अपन डालेंगे बॉडी में तो हाइपोटोनिक फ्लूइड जो है ये क्या करता है, सेल स्वॉलन कोज करता है। क्यों करता है मैंने बता दिया आपको। चलिए तो इस वाले फ्लूइड की बात करते हैं। इस वाले फ्लूइड की ओस्मोलैरिटी, अणुओं की सांद्रता क्या रहती है, लेस देन 250 मिली मोल पर लीटर रहेगी, जो कि मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया। एग्जाम्पल्स की बात कर लेते हैं तो half N S, one third N S, D three W, ठीक है, ये सारे किस में आएंगे, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में। देखिए डी फाइव था, डी फाइव डब्ल्यू, ये तो क्या था, आइसोटोनिक था। अब डी थ्री हो गया, डी थ्री डब्ल्यू हो गया, तो ये किस में आएगा, हाइपो में आएगा। अपन ने बात की थी एन एस किस में आता है, आइसोटोनिक में आता है, तो हाफ एन एस किस में आएगा, हाफ एन एस हाइपोटोनिक में आएगा, और वन थर्ड एन एस किस में आएगा, ये भी हाइपो, हाइपोटोनिक में आएगा। आई ना बात समझ में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं हाइपरटोनिक फ्लूइड, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन की बात करते हैं। हाइपर का मतलब सभी को पता है, हाइपर का मतलब ज़्यादा, किससे हाइपर, सेल से हाइपर, ठीक है। तो ऐसा फ्लूइड जिसके अणुओं की, जिसकी टोनिसिटी, जिसकी सांद्रता अपनी बॉडी की जो सेल है उसकी सांद्रता से, ये मान लीजिए मैंने फ्लूइड डाला है, ये अपनी सेल है, तो इस वाले फ्लूइड की सांद्रता ज़्यादा होगी, यहाँ पे सेल की सांद्रता कम होगी। तो ऐसा फ्लूइड जिसकी सांद्रता सेल की सांद्रता से ज़्यादा हो उसको अपन क्या बोलेंगे, हाइपरटोनिक फ्लूइड या हाइपरटोनिक सॉल्यूशन। तो देखिए इस वाले फ्लूइड को इन्फ्यूजन करने के बाद में, ठीक है, cell will shrink, cell shrink हो जाएगी, पिचक जाएगी, सेल का फ्लूइड भी बाहर आ जाएगा। क्यों आ जाएगा? वही सिद्धांत ऑस्मोसिस वाला कि ये अपन ने क्या किया, ये अपने फ्लूइड जो है इंट्रा वीनस फ्लूइड इंजेक्ट किया और ये अपनी क्या है, सेल है, ठीक है। तो यहाँ पर सेल की सांद्रता क्या है, कम है, और फ्लूइड की सांद्रता क्या है, ज़्यादा है। तो ऑस्मोसिस का वही नियम यहाँ पे लिखेगा कि फ्रॉम इट्स लोअर कंसंट्रेशन, मैं ऑस्मोसिस का नियम भी समझा रहा हूँ साथ में, from its movement of fluid from its lower concentration to its higher concentration. तो सेल के अंदर का फ्लूइड निकल जाएगा तो सेल तो पिचकेगी ना, तो इसलिए उसको बोलते हैं सेल विल श्रिंक, श्रिंक हो जाएगी सेल, ठीक है। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है कि हाइपरटोनिक फ्लूइड जो है वो क्या कॉज करता है सेल के अंदर, ये सेल को श्रिंक कर देता है, ठीक है। चलिए अब इसकी ऑस्मोलरिटी की बात कर लेते हैं, जो कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था। ऑस्मोलरिटी हाइपरटोनिक फ्लूइड की, हाइपरटोनिक फ्लूइड की कितनी रहेगी, मोर देन 375 मिली मोल पर लीटर रहेगी, ठीक है। चलिए ये milli mole M M O L L ये जो है ये मात्रक है, ठीक है। चलिए अब एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं। तो डी फाइव डब्ल्यू किसका था एग्जाम्पल, आइसोटोनिक फ्लूइड का, ठीक है, जिसके अंदर मैंने एन एस और ऐड कर दी, तो एन एस ऐड करने के बाद में ये दोनों क्या बन गए, ये हाइपरटोनिक हो गए। उसी प्रकार से डी फाइव डब्ल्यू किसका एग्जाम्पल था, आइसोटोनिक का, आर एल और ऐड कर दिया तो ये दोनों मिलकर के क्या हो गए, हाइपरटोनिक हो गए। D five W, D five W किसका एग्जाम्पल था, आइसोटोनिक का, तो अब डी टेन कर देंगे तो किसका एग्जाम्पल हो गया ये, हाइपरटोनिक का। डी डी ट्वेंटी डब्ल्यू किसका एग्जाम्पल हो गया, हाइपरटोनिक का। ये सारे के सारे एग्जाम्पल्स भी अपने को ध्यान में रखना है, ये टॉपिक कंप्लीट होता है। चलिए अब अपन बात करेंगे हाइपोवोलेमिया, फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट, जो मैंने स्टार्टिंग में कंटेंट बताए थे वो सारे के सारे डिस्कस कर रहा हूँ वन बाई वन, वापस मिलान कर लेना उनसे, ठीक है। अब अपन बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक अपना fluid volume deficit and fluid volume excess. ये देखिए इंपॉर्टेंट है ये भी, फ्लूइड वॉल्यूम डेफिसिट जिसको अपन डिहाइड्रेशन बोलते हैं और फ्लूइड वॉल्यूम एक्सेस जिसको अपन ओवर हाइड्रेशन बोलते हैं। चलिए डिहाइड्रेशन की अपन बात कर लेते हैं। तो डिहाइड्रेशन यदि ये, ये वाला क्या है, ये डिहाइड्रेशन है, ये देख लीजिए आप, मिलान करते हुए पढ़िए। तो डिहाइड्रेशन जो है उसमें कार्डियोवैस्कुलर सारे सिस्टम में परिवर्तन आएगा। तो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में क्या परिवर्तन आएगा, डिहाइड्रेशन का सीधा सा मतलब है कि वॉल्यूम कम हो गया ब्लड के अंदर, ठीक है। तो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में क्या आएगा, weak thready and increase pulse अपने को मिलेगा, इंक्रीज पल्स रेट मिलेगा। और क्या मिलेगा, हाइपोटेंशन, बीपी लो होगा, और सेंट्रल वीनस प्रेशर जो कि नॉर्मली कितना होता है, seven to eight M M H G होता है, ये सेंट्रल वीनस प्रेशर भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वेन के अंदर का प्रेशर ही डिक्रीज हो जाएगा, फ्लूइड ही कम हो गया, ठीक है।
तो ये सारे परिवर्तन आएंगे डिहाइड्रेशन में कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में। वहीं ओवर हाइड्रेशन में कार्डियोवैस्कुलर के सिस्टम के अंदर क्या-क्या परिवर्तन आएंगे, तो ओवर हाइड्रेशन का मतलब है कि फ्लूइड वॉल्यूम ज़्यादा हो गया, ठीक है, फ्लूइड वॉल्यूम ज़्यादा हो रहा है, तो इसलिए जो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम है उसके अंदर क्या मिलेगा अपने को, bounding strong and increase pulse rate मिलेगी, ठीक है, हाइपरटेंशन मिलेगा, ठीक है, और साथ क्योंकि, क्योंकि फ्लूइड का वॉल्यूम बढ़ गया इसलिए हाइपरटेंशन मिलेगा, और सेंट्रल वीनस प्रेशर भी बढ़ जाएगा, कितने से, more than eight M M H G हो जाएगा, ये भी लिख लेना साइड में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं डिहाइड्रेशन में रेस्पिरेटरी क्या-क्या परिवर्तन आएंगे। तो डिस्निया जनरली होता है, जबकि ओवर हाइड्रेशन में रेस्पिरेटरी सिस्टम में क्रेकल ऑन अस्कल्टेशन, यानी जब भी अपन स्टेथोस्कोप लगा करके साउंड सुनेंगे तो क्रेकल साउंड अपने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं न्यूरोलॉजी में, न्यूरोवैस्कुलर जो नर्वस सिस्टम जो है उसके अंदर क्या-क्या परिवर्तन आएगा। तो डिक्रीज सीएनएस जो है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम का जो एक्शन है वो क्या होगा, डिक्रीज हो जाता है, इसकी मूवमेंट डिक्रीज हो जाती है किसमें, डिहाइड्रेशन में, जबकि ओवर हाइड्रेशन में अल्टर्ड लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस, क्योंकि ब्रेन के टिश्यूज में सेरेब्रल एडिमा हो जाती है यहाँ पे, तो इसलिए अल्टर्ड लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस होता है। एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है और मैंने NCLEX से पिकअप किए ये पॉइंट, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, रीनल सिस्टम में डिहाइड्रेशन के अंदर क्या-क्या परिवर्तन आएंगे। तो रीनल सिस्टम में बॉडी के अंदर फ्लूइड ही कम है तो यूरिन आउटपुट भी क्या होगा, डिक्रीज ही होगा, ठीक है। जबकि ओवर हाइड्रेशन फ्लूइड ज़्यादा है तो ओवर हाइड्रेशन में रीनल सिस्टम में इंक्रीज यूरिन आउटपुट होगा। चलिए नेक्स्ट, स्किन पे क्या-क्या परिवर्तन आएगा। तो ड्राई स्किन होगी, पुअर टर्गर होगा। टर्गर मत-, टर्गर का मतलब होता है खींचने के बाद में सलवटे सी पड़ी रहेंगी, ठीक है ना, तो उसको बोलते हैं टर-, अ, पुअर टर्गर। तो ड्राई स्किन मिलेगी डिहाइड्रेशन में, जबकि ओवर हाइड्रेशन में अपने को कूल, कामी एंड एडिमेटस जो स्किन है वो अपने को मिलेगी। चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं जीआई सिस्टम में। जीआई सिस्टम के अंदर डिहाइड्रेशन के अंदर इंक्रीज थ्रस्ट मिलेगा अपने को, कॉन्स्टिपेशन मिलेगा, कब्जी मिलेगी, जबकि ओवर हाइड्रेशन में स्लाइटली डायरिया मिल सकता है। चलिए नेक्स्ट अपन बात करते हैं मैनेजमेंट की। लास्ट अपन बात कर लेंगे किसकी, मैनेजमेंट की। तो डिहाइड्रेशन का मैनेजमेंट क्या करेंगे भैया, आईवी इंट्रावेनस फ्लूइड इन्फ्यूज करेंगे, जबकि ओवर हाइड्रेशन है तो डायूरेटिक्स लगा करके फ्लूइड को वॉश आउट करेंगे, बाहर बॉडी से बाहर निकालेंगे, ठीक है। तो this is all about dehydration and over hydration. चलिए ये टॉपिक हो गया। अगला टॉपिक इलेक्ट्रोलाइट्स। जो फर्स्ट कंटेंट मैंने बताए थे सारणी, उससे मिलान करते हुए पढ़ना। नेक्स्ट कंटेंट है इलेक्ट्रोलाइट्स। इलेक्ट्रोलाइट्स में सबसे पहले अपन बात करेंगे सोडियम की, देन अपन पोटेशियम की बात करेंगे, सोडियम की बात करेंगे, हाइपोनेट्रीमिया, हाइपरनेट्रीमिया, देन पोटेशियम की एंड देन कैल्शियम की बात करेंगे। ये तीनों यही इंपॉर्टेंट है। हालांकि एक फॉस्फोरस, फॉस्फोरस और बचता है, लेकिन वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है, यही एग्जाम में आते हैं। चलिए तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं, एक सेकंड में देख लेता हूँ। हम्म, क्लास थोड़ी सी बड़ी हो रही है गाइज, लेकिन एक एक चीज़ें इंपॉर्टेंट है, अच्छे से इसको, अ, हर एक बिंदु को पढ़ना जरूरी है। चलिए हाइपोनेट्रीमिया एंड हाइपरनेट्रीमिया। हाइपोनेट्रीमिया का मतलब होता है कि सोडियम जो है लेस देन 135 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर, ये NCLEX के डाटा है भैया, ठीक है। और हाइपरनेट्रीमिया किसको बोलेंगे, जब sodium level more than 145 milli equivalent per litre से एक्सीड कर जाए तो उसको अपन बोलेंगे हाइपरनेट्रीमिया, ठीक है। नेट्रीमिया इट मीन्स सोडियम, ठीक है। चलिए सबसे पहले अपन ईटियोलॉजी की बात करते हैं, हाइपोनेट्रीमिया की ईटियोलॉजी की बात कर लेते हैं। तो देखिए मैं पहले आपको सेपरेटली ये दोनों बता देता हूँ। सबसे पहले अपन, अ, हाइपोनेट्रीमिया की बात करेंगे, देन अपन हाइपरनेट्रीमिया की। तो देखिए हाइपोनेट्रीमिया जो है उसकी ईटियोलॉजी की बात करते हैं। तो जब, जब बॉडी से इंक्रीज सोडियम वॉश आउट हो जाए, जब बॉडी से इंक्रीज सोडियम एक्सक्रीशन हो जाए, बाहर निकले, ठीक है, जैसे कि स्वेटिंग ज़्यादा हो रही है, डायफोरेसिस हो रहा है, तो इसका मतलब सोडियम बाहर निकल रहा है, तो हाइपोनेट्रीमिया होगा, ठीक है। कारण की बात कर रहे हैं अपन, हाइपोनेट्रीमिया होने के क्या क्या कारण है। डायूरेटिक्स कुछ एक इंपॉर्टेंट है जो कि सोडियम को वॉश आउट करती है, ठीक है। लाइक वोमिटिंग हो रहा है इंडिविजुअल को, डायरिया हो रहा है, तो भी क्या होगा, सोडियम वॉश आउट होगा। वाउंड ड्रेनेज में भी सोडियम बाहर निकलता है और रीनल डिजीज में भी क्या होता है, सोडियम बॉडी से बाहर निकलता है। तो ये सारे के सारे क्या किसके कारण है, हाइपोनेट्रीमिया के। साथ ही साथ अब देखिए दो इंपॉर्टेंट चीज़ें, एक होती है डिजीज एडिसन डिजीज और दूसरा होता है SIAD, S I A D H. Addison disease के अंदर एल्डोस्टेरोन जो हार्मोन है, जो कि सोडियम को मेन हार्मोन है, सोडियम को मेंटेन करने वाला, ये एल्डोस्टेरोन हार्मोन क्या होता है, डिक्रीज हो जाता है। एडिसन डिजीज में एल्डोस्टेरोन हार्मोन डिक्रीज हो जाता है, उसकी वजह से ये सोडियम को मेंटेन करता है। तो ये सो-, ये हार्मोन खुद ही कम हो गया तो सोडियम का लेवल भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और हमेशा सोडियम जब घटता है तो बॉडी, बॉडी में पोटेशियम इसके विपरीत बढ़ जाता है। तो एडिसन डिजीज में भी क्या होता है, सो हाइपोनेट्रीमिया होता है। वहीं अपन बात करें S I A D H, syndrome of inappropriate anti diuretic hormone, जिसके अंदर एंटी डायूरेटिक हार्मोन इनएप्रोप्रिएटली बढ़ जाता है, तो बॉडी में ओलिग्यूरिया होगा, बॉडी से फ्लूइड बाहर कम निकलेगा और फ्लूइड बॉडी के अंदर बढ़ जाएगा। तो बॉडी में फ्लूइड बढ़ गया लेकिन पोटेशियम सोडियम जो है वो तो जितना था उतना ही है, ठीक है। तो कंपेरेटिवली, कंपेरेटिवली क्या होगा, सोडियम कम हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए इस डिजीज में भी क्या होता है, हाइपोनेट्रीमिया होता है। तो ये तो पढ़ लिया अपने कारण किसके, हाइपोनेट्रीमिया के। नेक्स्ट अपन बात करते हैं साइन सिम्टम की। तो साइन सिम्टम क्या क्या मिलेंगे अपने को, डिक्रीज फ्लूइड वॉल्यूम मिलेगा। क्यों? क्योंकि सोडियम कम होगा तो फ्लूइड भी कम होगा। सोडियम जहाँ भी कम होता है वहाँ फ्लूइड भी कम हो जाता है, क्योंकि दोनों आपस में बाइंड होकर के रहते हैं। सोडियम बढ़ेगा तो फ्लूइड भी बढ़ जाएगा, ये ध्यान में रखना है, यूनिवर्सल सा नियम है, ठीक है। और क्या होगा, यूरिन आउटपुट बढ़ जाएगा, ड्राई माउथ होगा, ठीक है। ट्रीटमेंट की बात कर लें तो नॉर्मल सलाइन सॉल्यूशन जो है वो ट्रीटमेंट में अपने को देना है, क्योंकि इसमें क्या है, एन ए सी एल, सोडियम की कमी है और सोडियम अपन दे देंगे। चलिए उधर अपन बात करते हैं हाइपरनेट्रीमिया की। तो potassium level more than 145 milliequivalent हो रहा है, ठीक है, जिसके अंदर यानी कि इंक्रीज सोडियम अपन इंटेक कर रहे हैं। कारण क्या होगा, इंक्रीज सोडियम इंटेक, अगर सोडियम डाइट में ही ज़्यादा ले रही है तो हाइपरनेट्रीमिया होना ही है, ठीक है। नेक्स्ट कारण की बात कर लेते हैं, कसिंग सिंड्रोम। एडिसन डिजीज के जस्ट अपोजिट डिजीज क्या है, कसिंग सिंड्रोम, जिसके अंदर एडिसन डिजीज में क्या होता है, एल्डोस्टेरोन कम हो गया, यहाँ पे एल्डोस्टेरोन बढ़ जाता है। तो एल्डोस्टेरोन कम बढ़ गया तो सोडियम भी बढ़ेगा, और सोडियम बढ़ेगा तो पोटेशियम घटेगा, ठीक है। तो यहाँ पे सोडियम की बात हो रही है, तो एडिसन डिजीज कसिंग सिंड्रोम में क्या होगा, हाइपरनेट्रीमिया होगा। वहीं डायबिटीज इंसिपिडस की बात कर लेते हैं, तो ऐसा ही एडीएच के विपरीत ही ये डिजीज है। यहाँ पे एडीएच बढ़ा था, यहाँ पे एडीएच घट जाएगा, तो एंटी डायूरेटिक हार्मोन घटने की वजह से, ठीक है, बॉडी से यूरिन ज़्यादा निकलेगा, पॉलीयूरिया होगा, तो इसलिए सोडियम का लेवल क्या होता है यहाँ पे बढ़ जाता है, ठीक है, क्योंकि फ्लूइड तो बाहर निकल गया, अब ब्लड के अंदर क्या बचा है, मॉलिक्यूल्स बचे हैं, मॉलिक्यूल्स में सोडियम बचा है, ठीक है, तो इसलिए हाइपरनेट्रीमिया होगा। वहीं अपन बात करें साइन सिम्टम की, हाइपरनेट्रीमिया के साइन सिम्टम की बात करें तो फ्लूइड जो है, फ्लूइड वॉल्यूम बढ़ जाता है, क्योंकि सोडियम मैंने बताया था अभी, सोडियम बढ़ेगा तो ये अपने साथ में फ्लूइड को भी बढ़ा लेगा, और साथ ही साथ क्या होगा, डिक्रीज यूरिन आउटपुट होगा और ड्राई माउथ यहाँ भी होगा। अब देखिए ट्रीटमेंट में अपन क्या देंगे, D five W I intravenous fluid तो देंगे ही देंगे, हाफ एन एस एस देंगे, नॉर्मल सलाइन देंगे, ठीक है, ये इसमें ट्रीटमेंट में अपन देंगे। अब देखिए एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान में रखना सोडियम से रिगार्डिंग, जो कि NCLEX का पॉइंट है, हाइपोनेट्रीमिया, यदि किसी इंडिविजुअल को लिथियम थेरेपी चल रही है, ठीक है, लिथियम किसकी ड्रग ऑफ चॉइस है, मेनिया की ड्रग ऑफ चॉइस है, तो यदि किसी इंडिविजुअल को लिथियम थेरेपी चल रही है और उस इंडिविजुअल में यदि हाइपोनेट्रीमिया हुआ तो उस इंडिविजुअल में लिथियम टॉक्सिसिटी का रिस्क बढ़ जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसीलिए जिस बंदे को लिथियम चल रहा है उसमें सोडियम भी बार बार में चेक किया जाता है, और यदि कम हो रहा है तो उसको सोडियम भी इन्फ्यूज किया जाता है, उसको सोडियम जो है इंट्रावीनसली उसको दिया जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान में रखना। तो ये सब कुछ हुआ सोडियम के बारे में। अब अपन बात करते हैं पोटेशियम के बारे में, हाइपोनेट्रीमिया, हाइपोकेलेमिया एंड हाइपरकेलेमिया, ठीक है। तो देखिए पोटेशियम लेवल, सबसे पहले अपन बात करेंगे हाइपोकेलेमिया की। तो जब पोटेशियम, नॉर्मल पोटेशियम 3.5 से 5 मिली इक्विवेलेंट के बीच में रहता है, ठीक है, तो जब पोटेशियम लेवल, जब पोटेशियम लेवल 3.5 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर से कम हो जाए तो उसको अपन बोलेंगे हाइपोकेलेमिया। कारण क्या है, कसिंग सिंड्रोम। कसिंग सिंड्रोम मैंने आपको यही बताया था, ये रहा, ये रहा कसिंग सिंड्रोम। कसिंग सिंड्रोम में होता क्या है, एल्डोस्टेरोन बढ़ जाता है, एल्डोस्टेरोन बढ़ेगा तो सोडियम बढ़ेगा, सोडियम बढ़ेगा तो पोटेशियम घटेगा, तो इसलिए पोटेशियम घटा, इसको अपन ने क्या बोला, हाइपो, हाइपोकेलेमिया बोल दिया, ठीक है। तो हाइपोकेलेमिया का मेन कारण क्या है, कसिंग सिंड्रोम। आ गया समझ में, अच्छे से पहले डिस्कस कर लिया था अपन ने, ठीक है। और हाइपोकेलेमिया का, पोटेशियम का कम होने का क्या कारण है, इंसुलिन। इंसुलिन इंक्रीज हो जाए तो हाइपोकेलेमिया, क्यों? क्योंकि इंसुलिन क्या करता है, देखिए इंसुलिन जो है ये पोटेशियम को, ये पोटेशियम को क्या करता है, सेल के अंदर इन्फ्यूज करने का काम करता है। तो ब्लड वेसल्स के अंदर का जो पोटेशियम है ये सेल्स के अंदर चला जाएगा, तो ब्लड वेसल्स के अंदर तो पोटेशियम कम हो जाएगा ना, हाइपोकेलेमिया हो जाएगा। तो इसलिए इंसुलिन क्या करता है, पोटेशियम को डिक्रीज करता है, हाइपोकेलेमिया करता है, ठीक है।
और पोटेशियम के कम होने के क्या क्या कारण है? Vomiting, NG suction, nasogastric suction. क्यों? क्योंकि ये जो गैस्ट्रिक कंटेंट है ना, इसके अंदर पोटेशियम सबसे ज़्यादा होता है। तो उल्टी अगर हो गई, वोमिटिंग हो गया तो पोटेशियम बाहर निकल जाएगा। एनजी सक्शन कर लिया तो भी वही बात है, सेम ही बात है, पोटेशियम बाहर निकल जाएगा। तो ये क्या है, कारण है इसके, ठीक है। चलिए साइन सिम्टम की बात कर लें तो हाइपोकैलेमिया के साइन सिम्टम्स, पोटेशियम जो है ना ये इंपल्स के लिए बना है, ठीक है। यानी पोटेशियम बढ़ेगा तो इंपल्स बढ़ेंगे और पोटेशियम घटेगा घटेगा तो इंपल्स भी घटेंगे, ठीक है। तो ये मान के चलना है साइन सिम्टम से। तो पोटेशियम यहाँ पे क्या हो रहा है, घट रहा है, इसलिए वीक पल्स मिलेगी, डिक्रीज बोवल साउंड मिलेंगे और पैरालाइटिक इलियस यानी यानी कि जो कंपा कुंचन गल, जो गति है, क्या बोलते हैं उसको, पेरिस्टालिसिस मूवमेंट्स जो हैं वो क्या हो जाएंगी, डिक्रीज हो जाएंगी, उसको अपन क्या बोलते हैं, पैरालाइटिक इलियस, ठीक है। तो ये साइन सिम्टम अपने को मिलेंगे। नेक्स्ट ट्रीटमेंट की बात कर लेते हैं। तो ट्रीटमेंट में हाइपोकैलेमिया के ट्रीटमेंट में पोटेशियम कम हुआ है तो पोटेशियम क्लोराइड इन्फ्यूज कर दो, केसीएल इन्फ्यूज कर दो, ठीक है। और साथ ही साथ पोटेशियम स्पेयरिंग डाययूरेटिक्स जो है, स्पायरोनोलेक्टोन, ये इन्फ्यूज कर दो, जो पोटेशियम को स्पेयर होल्ड करके रखती है बॉडी में, वो डायरेक्ट डाययूरेटिक्स जो है वो इन्फ्यूज कर दो, ठीक है। तो ये ट्रीटमेंट हो गया। वहीं अपन नेक्स्ट सेकंड हाफ इसका बात करते हैं, हाइपरकेलेमिया। हाइपरकेलेमिया का मतलब potassium level more than five milli equivalent per litre, ठीक है। एक्सीड कर रहा है, ज़्यादा पोटेशियम हो रहा है। कौन कौन से कारण है? एडिसन्स डिजीज मैंने पहले डिस्कस कर दी थी, ये देखिए, इसीलिए मैंने यहाँ पे विस्तार में आपको बताई थी एडिसन डिजीज। एडिसन डिजीज में क्या होता है, एल्डोस्टेरोन कम होता है, decrease aldosterone hormone. Decrease aldosterone का मतलब सोडियम कम, सोडियम कम तो पोटेशियम बढ़ता है इसके विपरीत। तो पोटेशियम बढ़ने को ही अपन क्या बोलते हैं, हाइपर हाइपर केलेमिया बोलते हैं, ठीक है। तो तो हाइपरकेलेमिया का मेन कारण क्या हो गया, एडिसन्स डिजीज हो गया, ठीक है। इंक्रीज और क्या कारण है पोटेशियम के बढ़ने के, increase cell lysis, for example carcinoma, cancer. Cell lysis मतलब सेल ज़्यादा टूटेगी तो पोटेशियम कैसे बढ़ेगा, क्योंकि सेल का इंट्रासेलुलर जो इंपॉर्टेंट केशन है, केशन का मतलब केटाइन, कई केटाइन बोलते हैं, कई केशन बोलते हैं। Intracellular important maximum abundant, abundant का मतलब होता है मैक्सिमम अमाउंट में पाए जाने वाला। तो इंट्रासेलुलर अबंडेंट जो एलिमेंट है वो क्या है, पोटेशियम है। सेल के अंदर पोटेशियम ज़्यादा होता है, सेल के बाहर सोडियम ज़्यादा होता है। तो पोटेशियम ज़्यादा होता है तो सेल टूटेगी। कैंसर के अंदर क्या होगा, सेल का लाइसिस होगा, सेल टूटेगी तो अंदर का जो पोटेशियम है वो बाहर निकलेगा। बाहर कहाँ पे, ब्लड वेसल्स के अंदर, ठीक है। तो इसलिए ब्लड वेसल्स के अंदर तो पोटेशियम बढ़ ही जाएगा ना। तो इसलिए जब भी सेल लाइसिस होता है तो कार्सिनोमा, लाइक एग्जाम्पल दिया है, कार्सिनोमा की कंडीशन में क्या होता है, हाइपरकेलेमिया होता है। और क्या, और कौन कौन सी कंडीशन में और क्या क्या कारण है पोटेशियम बढ़ने के, पोटेशियम स्पेयरिंग डायूरेटिक्स अभी बताया था, स्पायरोनोलेक्टोन। जब बॉडी में potassium sparing potassium sparing diuretic अपन ज़्यादा दे देते हैं दे देते हैं लाइक स्पायरोनोलेक्टोन जैसी डायूरेटिक, तो उस कंडीशन में भी क्या होता है, पोटेशियम लेवल बढ़ जाता है। चलिए साइन सिम्टम्स की बात कर लेते हैं। तो मैंने बताया था potassium is equal to impulse, potassium बढ़ेगा तो इंपल्स बढ़ेंगे, पोटेशियम घटेगा तो इंपल्स घटेंगे। तो यहाँ पे पोटेशियम बढ़ रहा है तो इंपल्स भी क्या होंगे, बढ़ेंगे। पल्स भी यहाँ पे क्या बढ़ेगी, बढ़ रही है। बोल साउंड भी क्या हो रही है, बढ़ रही है।
डायरिया हो रहा है क्योंकि पेरिस्टालिसिस मोमेंट भी बढ़ेगी, सब चीज़ें बढ़ती है, पेरिस्टालिसिस मोमेंट बढ़ेगी और एब्डोमिनल क्रैम्प भी बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए मैनेजमेंट की बात कर लें तो पोटेशियम का मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था, मैनेजमेंट क्या करेंगे, ग्लूकोज प्लस इंसुलिन देंगे। ये इंसुलिन क्या करता है, ये ब्लड वेसल्स के अंदर का जो, सॉरी सेल्स के अंदर का जो, ब्लड वेसल्स के अंदर जो एक्सेसिव अमाउंट में जो पोटेशियम था उसको क्या करेगा, ये सेल्स के अंदर शिफ्ट कर देगा, ठीक है। तो इसलिए ब्लड वेसल्स में तो क्या हो जाएगा, पोटेशियम कम हो जाएगा ना। चलिए नेक्स्ट क्या है, कायक्सेलेट एनिमा। ये एनिमा क्या करता है, हाइपोकेलेमिया कोज करता है, ठीक है, तो इसलिए पोटेशियम लेवल को मैनेज करता है ये। अब देखिए एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, जब भी इंडिविजुअल को कार्डियक फेलियर का, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर का पेशेंट है, उसको डिजॉक्सिन चल रही है, और जब भी इंडिविजुअल को डिजॉक्सिन थेरेपी चल रही होती है तो उस टाइम पर hypokalaemia can cause digoxin toxicity. कभी भी जब इंडिविजुअल को डिजॉक्सिन चल रहा है ना, उसका हमेशा, इसीलिए nursingofficer क्या करते हैं, हमेशा उसका जो पोटेशियम लेवल है रेगुलरली, रेगुलर टाइम इंटरवल पर पोटेशियम लेवल आइडेंटिफाई करते रहते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें एक बार हाइपोकेलेमिया हो गया ना तो डिजॉक्सिन का जो टॉक्सिसिटी है वो तुरंत बढ़ता है इसके अंदर। तो इसलिए NCLEX का इंपॉर्टेंट बिंदु है, इंपॉर्टेंट लगा लेना क्या कि hypokalaemia can cause digoxin toxicity, इसलिए ये अपने को ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट एंड लास्ट अपना बचता है कैल्शियम के रिगार्डिंग। हाइपोकैल्सीमिया बात करेंगे अपन सबसे पहले, देन अपन बात करेंगे हाइपर कैल्सीमिया, ठीक है। तो हाइपोकैल्सीमिया, कैल्शियम का रेंज कितना होता है बॉडी में, आठ पॉइंट पाँच एम जी पर डी एल से दस एम जी पर डी एल के बीच में रहता है कैल्शियम का लेवल, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले मैं बात करूंगा हाइपोकैल्सीमिया की, देन अपन बात करेंगे हाइपरकैल्सीमिया की। तो हाइपोकैल्सीमिया में कैल्शियम का लेवल लेस देन 8.5 एम जी पर डी एल, ठीक है। कारण क्या क्या है इंपॉर्टेंट, जो इटियोलॉजी है वो क्या रहती है कैल्शियम के कम होने की, विटामिन डी। सबसे पहले तो विटामिन डी का डिक्रीज इंटेक यदि विटामिन डी कर रहे हैं तो ये कैल्शियम को भी क्या करता है, कैल्शियम और विटामिन डी थ्री डी जो है वो साथ में ही रहते हैं, ठीक है। तो डिक्रीज विटामिन डी क्या कोज करता है, हाइपोकैल्सीमिया कोज करता है। और हाइपोपैराथायरॉयडिज्म, हाइपोथायरॉयडिज्म, ठीक है, दोनों कैल्शियम को रेगुलेट करने वाले हार्मोन्स हैं, जब यही कम हो जाएंगे तो कैल्शियम का लेवल भी घट जाएगा। और end stage renal disease, inflammatory bowel disease, इनमें भी क्या होता है, हाइपोकैल्सीमिया होता है। क्यों? क्योंकि end stage renal, renal kidney क्या करती है, कैल्शियम को मेंटेन करने का काम करती है, बैलेंस करने का काम करती है। अब किडनी ही फेल हो रही है, एंड स्टेज पे आ गई है, तो उस कंडीशन में हाइपोकैल्सीमिया ही होगा, ठीक है। इन्फ्लामेटरी बोवल डिजीज में भी यही होता है, क्योंकि कैल्शियम का अब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा, इन्फ्लामेटरी बोवल डिजीज में अब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा तो इस कंडीशन में हाइपोकैल्सीमिया होगा, ठीक है। सारे इंपॉर्टेंट कारण मैंने बता दिए। अब देखिए साइन सिम्टम की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो कैल्शियम कम होगा तो heart rate and BP, blood pressure भी क्या हो जाएंगे, क्योंकि कैल्शियम भी कंडक्शन से रिलेटेड है, ठीक है, इंपल्स से रिलेटेड है। हाइपोकैल्सीमिया होता है तो इंपल्सेस भी क्या होते हैं, डिक्रीज होते हैं, और हाइपरकैल्सीमिया होता है तो इंपल्सेस भी क्या होते हैं, इंक्रीज होते हैं, ठीक है। तो देखिए हाइपोकैल्सीमिया में हार्ट रेट एंड बीपी दोनों डिक्रीज हो जाते हैं। और important sign positive Chvostek sign and positive Trousseau sign, hypocalcaemia के दो महत्वपूर्ण साइन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अत्यंत महत्वपूर्ण बिंदु है दोनों के दोनों। क्या होता है दोनों के दोनों साइन, मैं बता देता हूँ।
चोवेस्टिक साइन, जब भी फेशियल मसल्स, ये एक इंडिविजुअल है, ये इसका चेहरा है सुंदर सा, ठीक है, इस फेशियल मसल्स का एक जो चिक है उसको अपन टैप करेंगे ना, ऐसे टक टक यहाँ से टैप करेंगे तो इंडिविजुअल अपना चिक जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर लेगा, ठीक है। अपने चेहरे को क्या करेगा, अपने मसल्स को क्या करेगा, इस यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन होगा मसल्स में, तो उसको अपन बोलते हैं Chvostek sign, positive Chvostek sign. Chvostek मतलब चिक्स, चिक्स से संबंधित, ठीक है। दूसरा बात करते हैं ट्रोसाउ साइन। ये इंडिविजुअल का क्या है, सुंदर सा हाथ है, ठीक है। इस हाथ पे अपन ने क्या किया, बीपी कफ यहाँ पे, अ, ऐड किया, और जैसे मैं इसको क्या करूँगा, इन्फ्लेट करूँगा इस बलून को, इसको इन्फ्लेट करूँगा मैं बीपी कफ को, तो इन्फ्लेट करने के बाद में हाथ का जो मोमेंट है वो इनवर्सली, इनवर्ड क्या होगा, मोमेंट होगा यहाँ पे, उसको अपन बोलते हैं ट्रोसाउ साइन, ठीक है। चलिए ये दोनों के दोनों साइन किसके हैं, हाइपोकैल्सीमिया के साइन है। और क्या होगा हाइपोकैल्सीमिया में, और डायरिया होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट मैनेजमेंट की बात कर लें तो कैल्शियम कम हुआ तो कैल्शियम ग्लूकोनेट दे दो अगले को, ठीक है, तो मैनेजमेंट हो जाएगा। चलिए वही बात करते हैं अपन हाइपर कैल्शियमिया की। तो हाइपर कैल्शियमिया का मतलब होता है serum calcium level more than ten M G per D L, ठीक है। NCLEX की डाटा है, मैंने कहीं और से नहीं ली है, सिर्फ NCLEX SAUNDERS वाली जो है वहाँ से लिए हुए, ठीक है। तो कई बच्चे कन्फ्यूजन होते हैं कि सर ये डाटा हमें तो ये बता रखी है कोचिंग वालों ने, हमें तो वो बता रखी है, ये मेरे डाटा मैंने NCLEX से लिए हैं। NCLEX भी मेरे पास तीन, तीन NCLEX है, ठीक है ना। तो जो सॉन्डर्स वाली है, ये NCLEX के सारे डाटा एक, एक जैसे ही है, ठीक है। तो मैंने ये जो डाटा लिए है वो सॉन्डर्स वाले से लिए। चलिए नेक्स्ट हाइपर कैल्शियमिया की बात करें तो इंक्रीज विटामिन डी हाइपर कैल्शियमिया का मेन कारण है। क्यों? क्योंकि विटामिन डी जो है ये कैल्शियम के अब्जॉर्प्शन का कारण होता है। विटामिन, विटामिन डी हमेशा कैल्शियम का अब्जॉर्प्शन करवाता है, तो विटामिन डी बढ़ेगा तो कैल्शियम भी अब्जॉर्ब होकर के बढ़ जाएगा ऑटोमेटिकली साथ में, फ्री में, ठीक है ना। Next hyper parathyroidism and hypothyroidism, ये दोनों के दोनों मैंने बताया था कैल्शियम रेगुलेटरी हार्मोन है, ठीक है। तो ये जब दोनों बढ़ जाएंगे तो कैल्शियम भी बढ़ जाएगा, ठीक है। और हाइपर कैल्शियमिया क्यों होता है? कुछ एक इंपॉर्टेंट डायूरेटिक्स की वजह से भी हाइपर कैल्शियमिया होता है। कौन सी डायूरेटिक? थियाजाइड डायूरेटिक्स। कौन सी? उसमें भी एग्जांपल कौन सा? हाइड्रो हाई सॉरी मेरी राइटिंग बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है। डायूरेटिक्स, कौन सी डायूरेटिक? थियाजाइड डायूरेटिक्स। थियाजाइड में भी कौन सी? हाइड्रोक्लोरथियाजाइड, ठीक है, नाम आप देख लेना, ठीक है। तो ये डायूरेटिक्स की वजह से भी क्या होता है, कैल्शियम बढ़ जाता है, ठीक है। अब साइन सिम्टम्स की बात कर लें तो मैंने बताया था impulse increase heart rate, increase BP हो जाएगा एंड कॉन्स्टिपेशन, ठीक है, ये अलग है, ये ध्यान में रखना। हाइपर कैल्शियमिया में, में क्या होगा, कॉन्स्टिपेशन होगा, ये ध्यान में रख लेना आपने अच्छे से। मैनेजमेंट की बात कर लें, क्या मैनेजमेंट करेंगे अपन, तो मैनेजमेंट में अपन इंट्रावेनस फ्लूइड देंगे इंडिविजुअल को, डायूरेटिक्स देंगे। फ्लूइड क्यों देंगे? क्योंकि फ्लूइड से अपने को क्या करवाना है, to wash out the calcium, calcium को बाहर निकलवाना है, ठीक है। फ्लूइड दे करके और साथ के साथ डायूरेटिक दे करके, फ्लूइड देंगे डायूरेटिक देंगे, दोनों क्या करेगी, वॉश आउट कर, वॉश आउट कर देंगे किसको, कैल्शियम को, ठीक है। तो ये था गाइस सारा का सारा कंप्लीट टॉपिक, जिसके अंदर मैंने जितनी भी चीज़ें स्टार्टिंग में आपको बताई थी, क्या क्या बताया था मैं बता दूं। मैंने बताया था आपको फ्लूइड, जिसमें types of fluid, isotonic, hypotonic, hypertonic पढ़ लिया, फ्लूइड इंबैलेंस पढ़ लिया जिसमें हाइपोवोलेमिया, हाइपरवोलेमिया पढ़ लिया। देन अपने इलेक्ट्रोलाइट्स की बात की, sodium, hyponatraemia, hypernatraemia, potassium, hypokalaemia, hyperkalaemia, and then last calcium, hypocalcaemia, hypercalcaemia. Video अच्छा लगे तो मैंने बहुत मेहनत से बनाया है, प्लीज़ इसको लाइक करना और कमेंट करके ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।